भक्त परिवार पे से तीन सालों से भिकारियों, गरीबों और मुद्वी में खाना खिलाती आ रहा है और इस परिवार के सब्दे से गरीबों को त्योहार में स्पेस्वल करिकल शबित अलग-अलग खास मौकों पर गरीबों को खाना बाते आ रहे हैं वही इस साल सावन के पहले दिन से शोहर के अलग-अलग सेटों ने लोगों को मुफ्त में भरपेच खाना दिया जा रहा हूँ उनके गुप में करीब दो सो से तीन सो सोतों से हैं जो आपस में चनदा इतर्चित कर खाने का खर्च उठाते हैं शाथी सिव भक्त परिवार आने वाले समय में फ्री ब्लड बैंक और अंबोलाज शेवा की सुवाद भी करेगा आज के दोर में दरीबों को खाना बातना एक पूर्ण का काम है सावन का महीना चल रहा है ऐसे वक्त में अलग-अलग सकार के संस्था हैं और कुछ ग्रूप हैं जो लोगों को अलग-अलग तरीके से खाना बाट रहे हैं उन्हें फ्री में खाना खिला रहे हैं ऐसा यह संस्ता है सिवभक्त परिवार आप देख सकते हैं सिवभक्त परिवार के जो लोग हैं यहाँ पर जो परमपरिक तरीके से जो होता है लोगों को घर में खाना छिलाते हैं उस तरीके से यहाँ बाट कर एक थाली लगाया गया है थाली के बाद उनको पानी पाउज भी खुछ नजर आ रहे हैं तो इस तरीके से जो है यहाँ पर सीवख्त परिवार के दौरा यहाँ पर नेक काम किया जा रहा है आज के दौर में ऐसा काम बहुत कम ही लोग करते हैं हम सीवख्त परिवार की लोगों से बात करेंगे हमारे साथ यहाँ पर परिवार की कुछ सदफ् संसा की शुरूब दोस्तों को ग्रूप था, वो ग्रूप में काम कर देते, फिर उसके आद हम ने सोचा कि इसको एक संसा को रूप दिया जाए और 9 अक्टूबर 2017 को हमने इसकी मतलब नियू रखी संभीती की, उस समय हम लोगों थे 35 लोगों का ग्रूप था 200 का, वहां से मन में कैसे सवाल आया कि इस तरह काम किया जाया, लोगों को फिरी में खाना बाटा जाया, आज के दौर में जो महगाई का दौर चला रहा है, ऐसे दौर में खाना बाटना, काफी बहुत अच्छा सराहनी कार रहे है, कैसे इस मन में सुरूप हम लोग हमेशा देखते थे, क सवाल आत्र के बाट बैठे की सवाल आतर निकालने झ्ले कुछ नहीं होगा, अपने तरफ से जो भी हो सकता है, गया, लोगों के जो हम लोग कर सकें, माना ओ धर्म के लिए, तो बैठे बैठे हम लोगों के मन में कि बात आईजी है अब लोगों के कुछ ना कुछ करना चाह जिससे मानवधर्म के लिए कुछ अच्छा हो सागी। जिससे मानवधर्म के लिए कुछ अच्छा हो सागी।